हेलो एवरीवन तो आज ना वीडियो लेक्चर नी अंदर आपने डिपलोमा सिविल एंजीनियरिंग ना दृजा समेस्टर नी अंदर आउतो सब्जेक्ट निटले के कंस्ट्रक्चन टेक्नोलोजी ए सब्जेक्ट ना जी टीव ना सिलेबस अनुशार नो एक यूनिट निट आज ना वीडियो लेक्ट चनना मुख्य टोपिक्स अथवातो जह जे टोपिक्स आपने डिसकस करवाना छे एनी वाद करिये तो मां मुख्य टोपिक्स आव से एकले के अलगलग प्रकानी मेथड्स पर द गॉंपेक्शन ओप द गॉंपेक्स ना प्रोचेस नी जो वाद करिये तो आएक जे गॉंपेक्स न अब कोंक्रीट छे ए आख राख प्रोचेस ना पांचमो स्टेप छे जहारे Curing of the Concrete छे ए छठो अने Last Step छे आनी पेलाना चार स्टेप एटले के बेची, मिक्सिंग, ट्रांस्पोर्टिंग आने प्लेसिंग ए आपड़े आनी पेलाना Lectures ने अंदर जोई चो किया छे एटले हवे आजना Lecture ने अंदर आपड़े Last 2 स्टेप एटले के पाच्मो स्टेप एटमेस के Curing आप बन्यानी अलग-अलग मेथड शू आपड़े चो शू राइट हावेमा सावती पेला बात करिये के Compaction of the Concrete हावे साम माटे Compaction जरूरी छे अथवा तो Compaction सू केवा मावे छे तो के Compaction is the process of molding concrete within the forms and around the ambient part in order to expel the entrapped air from the concrete and obtain the homogeneous dense mass. यहला आँ सून छे, definition मोटी लाख से, प्रोसेस सून छे, कि जे concrete छे, जहने तम्में formwork नी अंदर तम्में प्लेस करी दितू छे, तियार पची एन्ने व्यवस्तित रिते दबावा मावे, कूटवा मावे यह वाइब्रेट करवा मावे, यह नी हाव कोई पन मेथड थी, तम्में ए प्रोसेस अत्वा थी मेथड एपलाई करो, और यहनू मुख्य कारण छे, जहारे जहारे कॉंक्रीट नागती वक्ते, एमा एर ना पार्टिकल्स अत्र अत्र एर बबल जे ट्रेप थी गया चे, जहने कारणे कॉंक्रीट नी अंदर वोईड, यह खाली जग्या हो जन्रेट थासे, यह खाली जग्या के जे एर वोईड छे, एने दूर करवानी प्रक्रिया, एने सुन के वाम आवे चे, कॉंपेक्शन के वाम आवे चे, राइट, सवाल हम थाए, के सरा एर वोईड अत्वा तो एर ट्रेप थी जे तो एने कारणे प्रोबलम क्या क्या आवे, तो जो यह तो, तो किदर अमाउंट अफ एर ट्रेप इन दो कॉंक्रीट इस डिपें स्टिप्नेस अब दो मिक्श स्याँ, आवे ये लुज कॉंक्रीट चे है आथि द आतो आपने जेने वार्त करीएगे जहामेलो कॉंक्रीट ना थी जहामयाँ साल यापेलानोदव प्रेश कॉंक्रीट चे यह इनि ब्ये प्रोपट इस चे, पैरलोचे वरकेबीलिट् Baldwin अनल बहर्केमिलीटी वधार था से और स्टिफनिस एके वऔर वकेमिलीटी एग ग्म उल्टू कि जो यह कंक्रिट छे इनने जहर दाने एक जिल Democrat श़िछ। तमीखेर टमारे अ मावर थे चाहिँ आप्षाई फ्लोख ₡DHR थे उचिकतल काओ पर बहर में थे चा आथवा तो कॉंक्रीट नो जे लिक्विट जो गुणधरूमों नहीं होई तो एमा एर ट्रेप थवा ना कारुण प्रमाण वधी जासे तेट में जो कॉंक्रीट स्टीफ होसे वधारे कठन होसे एक जग्ये थी बिजी जग्ये नू व्यहन करावू अग्रू पड़ी जातु करिये तो जे रेती चे नी वर्किबिलीटी वधार होसे कंपरेटू जे आपड़े वात करिये के काकरा थो तो कोर्स अग्रिकेट तापने बद्धाने कबर चे कि जो तम्हें एक क्यूब नी अंदर रेती और काकरा भर सो तो काकरा नी अंदर एर ना प्रमाण वधार होसे क परे टु रेती नो जो क्यूब भरे लो अशे एने प्रमार्मा राइट हावे तो के stiffness of concrete is mix has a high percentage of air trapped air and therefore it would be need higher compaction effort for the compaction that means के जो stiff concrete छे एने अंदर air trapped हावाना कारण वधी जाशे तेने कारणे एनु compaction work करू आथेमा compaction effect आओ compaction करऊ वधारे जरूर अबने जातू वहाई छे बीजिवस्तो के the density strength and durability of the concrete depend upon the quality of compaction आप्र जो ही है जो air trap रह शे एटला के concrete ने अंदर air नु प्रमार्मार्मार्मार्म वधार हाशे तो यहनी density and strength and durability उचही पड़से परन जो तम्हें कॉमपेक्शन कर सो औने केतली एर काडसो एना प्रमाण मा एनी durability, density औने strength थिरे धिरे वतते जासे तेट मेंस के जेम जेम, कॉमपेक्शन ने कारणी एर कॉंक्रिट मां थि निकरती जासे म, एनी strength मा आने density मां शूं थातो जासे, वधार थातो जासे आपर दो पार्टीटरिक्ट गिया, इंकेज़े वाहने कोम्पेक्शन की स्वर्गोधे, क्यकेशन के इंच्वान बहुदे, पहलं Lawrence, इनिअरे माकामन वरत क्यों सरी है सिमेट्ना पर्टिकल और सिपेट्स, और कोस्यग्रिकेंट ना मरूं पर परिक्शन वह रिक्शन रेई constitu स consider युक्रियुट स diss suited खरी कोंक्रिट नमार ढूंत करने किस खरींज चीवर परिक्शन वह सकत cohesive शवाल थैसे इंटर्स कोंक्रिट सेन चीवाप सी चाई इंटर्नल फ्रिक्षन एटला माटे इंटर्नल फ्रिक्षन ची ओछू थवू जरूरी होई छे आनि केना थी थसे कॉम्पेक्षन थी त्यार पची एनी अंदर जे हवा छे ट्रेप थेली हवा छे इना दूर कर से सा माटे दूर करवी पड़ा चे आएक एक एग्जांपल थी लए कि सपोज के एक मीटर क्यूब नो कॉंक्रीट नो ब्लोक चे एमा पांच टका एर ट्रेप थे गई चे केटला टका मात्र पांच टका एतले के 0.05 मीटर क्यूब जेतली इच एर ना बोबल्स एमा रेग गया मात्र पांच टका जेतला तो पन एनी जे स्ट्रेंथ चे इपांच टका जेतलो घटाड़ो आवशे अने आप पांच टका जो दस टका जेतली थेई जै तो एनी जे स्ट्रेंथ चे कोंक्रीट नी स्ट्रेंथ चे लगबग लगबग पचास टका जेतली थेई जासे एतले के पचास्ट का स्ट्रेंथ मा घटाड़ो आवी जाशे तो एतला माटे एमा थी एर काडवी जरूरी बनी जाती होई छे और साथे साथे जैए ट्रेप थाएली एर छे तो क्छे ट्रेप थाएली एर चे एक कोंक्रीटने पोरस बनावशे एतले के एनी यंदर छिद्र जन्डेट कर से जिने कार्णे भविस यमा लिकेज थवाना चांसेस चे वधी जता होई छे त्यार पची वाद करिये के method of compaction के compaction नी के एतली method हूँ छे अमा पेलू चे hand compaction अथवा तुझे manually करवा मा आवे छे ते हाथे थी त्यार पची compaction by vibration अटले के concrete नी यंदर vibration करावी नगरावा मा आवे छे त्यार पची pressure अन्य जोल्टिंग अटले के उपर ती pressure आपवा मा आवे जोल्टिंग एक्शन अटले के नीचे थी जटका आपवा मा आवे एना अधार है अन्य त्यार पची spinning अटले के concrete ना slab नुँ spinning rotation करावा मा आवे एना अधार है पड़ा जे चारे-चार मेथड छे ए चारे-चार मेथड नुँ selection के ना उपर depend थाई चे तो क्या प्रकार ना concrete work माटे क्या प्रकार नुँ concrete छे अन्य कई जग्या एना प्लेस करेलू छे यहना माटे कई मेथल बेस सुटेबल रेस है यहनु selection तो कि यहना selection थाउंट फेक्टर उपर depend करे चे पेलू छे type of structural element यतला कि क्या प्रकार ना structure ना पाट माटे तमारे concreting work करवू छे column छे, beam छे, slab छे, floor area छे, foundation work छे, right तियार पछे the properties of concrete mix especially its water cement ratio यहना कि यह फ्रेस concrete छे जहम्या पेलानो concrete यहनी अलग-अलग प्रकार नी properties यहामा पन खास करीन water cement ratio केटला प्रमाण माँ पाणी छे और केटला प्रमाण माँ सिमेन छे एक बीजाना reference माँ यहना उपर अधर राखा छे तरी जु कि the desired properties of hard and concrete यह एक वकत concrete जहम्य गया त्यार पची तम्य अमाथी केवी गुणवत्त आत्वा तो केटला यहनी properties तम्य मेडवा मागो छे खास करीन यहनी strength नी वाद करिये, वजन नी वाद करिये, flexibility नी वाद करिये तो अव्यु जामिया पचे तम्य एक concrete माथी केवी यहनी expectation डाखो चो property नी एना अधर नकी थतु होई चे कही method चे यह compaction नी used थाशे, right? हवे अ अलगलग compaction नी method माँ सवप्रथम वाद करिये hand compaction, केना माटे उप्योग माँ आवे? small and unimportant work माटे, यह नानी साइज ना वर्क चे और एवो concreting work चे केटलो बदू important ना थी For example, वाद करिये, के ज़े foundation वोल चे अथा फड़िया नो कोई भाग चे यहामा मात्र अमुग जग्या के निया थालिक तमारे concreting work करूँ छे के निया चोमा सदरम यहां गारो नो थाई, बस एटला माटे चे तो वो unimportant work अने small work माटे hand compaction चे यूज थतु वोई चे पाँ चे बिजी केस्ट नी अंदर वाद करिये? तो कि एवे जग्या है के जिया मोटा प्रमाण मा reinforcing यूज करेलो चे एटले के जे reinforcing ना बार चे जे शडिया चे एकदम नजिक नजिक राखेला चे आने बिजी कोई instrument नी मदेत्ती तमें compaction करी सकता नथी तो एवाक SS मा hand compaction चे वापरवामा आउत्तु वोई चे Hand compaction नी पाची त्रण मेथड हूँ चे, roading, ramming औने tapping त्रणेत्र मेथड़ वारा फरतिवार आपड़े जोहिए सवप्रथम मा आवे चे, roading तमें फिग्गर मा जो हूँ ते, roading येटले के लामबो सडियो नामज इंडिकेट करेंच सुम हूँ चे, काई नाथी जो बकेट हूँ आइत्र में फिग्गर मा जो हूँ एक मोल्ड ली देल हो चे, येनी यंदर रोडिंग करेला चे, तो येनी यंदर येक मोटो road होई चे, लगबग-लगबग 2 मेटर नी लंबाईन होई चे, आना 16 mm तीमांडी ना 20 mm नी वच्चे नी, आना जेनरल केसेस मां कातो स्टील रोड होई चे, काप चे बांबू, येतले के वास्ट नो टुकड होई चे आतो आतो चामू केसेस नी यंदर के होई के जे फॉंबग माटे जे लाकडाना टेकाव प्राई चे, येमा ती कोई रिइन्फोर्सिंग बार चे, एनी वच्चे तमारे कोंपेक्शन वर्क करूँ चे पेक करूँ चे, कोंक्रित नू तो त्यां तमें यूस करी शको अने खुणा आओ चे खुणा नी अंदर तमारे ज्यारे कोंक्रित ने बेस हाड़ोँ चे, कोंपेक्शन करूँ चे तेवा कैसेस मा रोडिंग यूस थत्त होई चे लिमिट नी वात करिये तो 15 cm तिमानी ने 20 cm सुधी नी लैयर हसे त्यां सुधिया रोडिंग व्यवस्तित वर्क करशे त्यार पच्छी आयटलों बदू इफेक्टिव थसे नहीं त्यार पच्छी वात करिये रेमिंग, रेमिंग ना मतलग था कूट वू आये तम फिगर मा जोवा है रिते रेमर टूल ना उप्योग था तोवई चे क्या उप्योग करवा मा आवे चे unreinforced आतानी पेलाना लेक्चर्स मा यहमा निच्चे निसायत खाली concrete बेसाडवा मा आवे reinforcing कोईपण बार होता नथी आत्वा तो ground floor मा concrete work करवू चे ground floor नो तड़ियू यहमा तम reinforcing बार लगारता नथी concrete पाथरी देवो चे तो यहना माटे आनो उप्योग करवा मा आवे चे manual होई चे construction के वोई चे एक फिगर मा जोवे रते एक grammar tool आपेल होई चे एक लांबो शड़ी होई चे निच्चे न भाग उपर एक फ्लेट वेटेड प्लेट आप नाग लगाड़ेली होई चे यह चोरस प्लेट होई चे जोनो वजन लगबग लगबग 3 किलो थी मांडीने 7 किलो नी वच्चे होई चे त्यार पची शूँगरवा मा आवे चे के हाथ थी ने उपर उपडवा मा आवे चे त्यार पची नीच्य मुकीदवा मा आवे चे के इनकी ने सेलफवएट ने कार्णे यजमिन उपर आथा कोंक्रीट नी सर्फेस चेनी उपर भटकाश अर्यले शें सन्ति यहारे कोंक्रीट नी युप कंक्रेट नी पिएznट यह सिमेट नी आवे यह उपड़्या ए बधी बार निकली गई छे ने व्यवस्तित रेमिंग थाई ग्यू छे राइट त्यार पची वाद करिये टेपिंग रेमिंग जे उच्छे पने टेपिंग ने अंदर सुन थाशे क्या यूज करवा माँ आवे तो के गोंपेक्टिंग रूफ रूफ ने अंदर त्यार पची फ्लोर और रोड पेवमेंट याटले के रोड नू जे पेवमेंट वर्क करवा नूचे त्यां कि जियां ठीकनेस चे एक कोंक्रीट नी जे पोडाई चेनी कमपेर मा ओची वोई और सर्फेस ने व्यवस्तित स्मूध करवा माटे तमें गणिवक्क जोई होए शे कि जहरे छतु पर स्लेब बरात होई एक वकद स्लेब बरे जे त्यार पच्छे वो लाकडानू मोटो पाटियू लाकडानू मोटी प्लेट जेवलाई और व्यवस्तित फिनिसिंग वर्क करवा मा आवत होई और व्यवस्तित कुट वामा आ कि मोटो से ज़िए मीाण राकी आयाट जे वर्क झे Catsa कुम्न वर्क ची व्यवस्तित कर लूचे माटे चार्ण करें प्लेंड पर्लेजरहन वाट करें प्लेंद रःस्यों नदर पाय Lang . वधार राखो पड़तो होई छे, जहरे पन कॉंक्रीट नी अंदर पाणी नू प्रमान वद से, त्यारे तमारो जे कॉंक्रीट नी स्ट्रेंथ छे, एके भी थाई जासे, नबड़ी पड़ से, तो आता हेंड कॉंपेक्शन, त्यार पची वाद करें, कॉंपेक्शन बाई व से, वो राखो पड़े, वो नीचो राखो पड़े, एके नानो वोटर से में ट्रेस्ट यो राखो पड़े, आपने बदान खबर छे, आगर चल्चा करिये, क्या स्टीफ कॉंक्रीट होसे, तो एनी अंदर तमारे एर ना पाईटिकल्स वधारे ट्रेप्थ होसे, आनो एव तो जो स्लंप कहिए, तो आज जी मिके ने जहरे वाइबरेटरस नो तमे उप्योग कर सोने, कॉंक्रीट छे, इए ओछो स्टीफ होसे, एटले के, चार सेंटीमेटर जेटलो जनो स्लंप होसे, स्लंप एटले के, सपोज के कॉंक्रीट नो तमे धगलो करो चो, विदा उट मेक्सिममम केटली उच्चाय सुधी नो तमे नो धगलो करी सको, एने इनो स्लंप के वामा आवे, तो आने कारण सुन थासे, कि स्टीफ कंसिस्टनसी विदा स्लंप, एटले कि चार सेंटीमेटर जेटलो स्लंप होसे, तो एवा स्लंप मा तमे तमें कॉंक्रीट नो स्टीफ करीक्सक्षण, तो नो अने मदती करी सको, ज्यैं करने मद तमें विदा स्टीफ करेश्यों थासे, तो आप रहाते कर आप रहाना प्मेलो, जो एड कि नो स्टीफ कंसिस्टै धीन junior. अच्छु वापर आशे, राइट, त्यार पछी, कि लो वोटर सिमेट रेस्यो ने कालने तमारे अच्छो सिमेट वापर हो पड़ से, तो कोस्ट मा पन बेनिफिट मड़ से, त्यार पछी सुँ कर से, कि आ प्रकार नो वाइबरेटर नो उप्योग करवा थी, कोंक्रीट वच अच्छो थाशे, आने येनी साथ्य साथे, कोंक्रीट नो टाइम पन के ओवा कर से, तो लेबर कोस्ट पन अच्छो थाशे, वाइबरेटर नो पाच अमूग प्रकार पड़ेचे, येमा पेलू चे इंटरनल वाइबरेटर, बिजू चे एकस्टरनल वाइबरेटर, इगर में जोवाए रिते एक इंटरनल वाइबरेटर, एक हेन्टूल जेवी जरचना चे, येना त्रण यूनिट वाइबरेटर येमा पेलू बोक्स जेवा देखाया चे, पावर यूनिट चे, तेयार पाची फ्लेक्सिबल कोर चे, अन नीचे, वाइबरेटिंग हेड एक वजंदार मास्ट लगाड़ेलो अवा सुन थासे, कि ज्यारे आँ वाइबरेटिंग हेड छे, इचा जार थिमांडी ने बाराज़ेर आर्पीम नी वच्चे रोटेट थासे, तो रोटेशन ने कारणे जी एसेंट्रिक मास्ट ध्रुजारी क्रियाट करशे, यहना ध्रु रर्थिमांडी ने 5-4 सेंटिमीटर नी वच्चे रोटेशन नो वच्चे राइट, तो र पच्ची वाद करियाँ, कि हवे आजे वाइबरेटरी हेड ची, आखे आखो कोंक्रीट नी अंदर नाखे देवामा आवसे, तेना कारणा सुन थासे, कि ए वाइबरेशन ची कोंक् 5 cm per second नी जड़ पे निरात यह थी तमारी कॉंक्रिट माथी निडल बार काढ़वानी रह से अथो तो वाइबरेटरी हेड बार काढ़ी लवानो रह से तेने कारण जों थासे के ये ने कारणे जग्या बहनी चे ये बधी जग्या कॉंक्रिट पोतेच पूरी ला से त्यार पची ये जग्या तमें पेला एड काढ़ी रही थी त्यार थी 45-45 cm ना अंतर फरी पाच्छे वा निडल चे एड करवा माँ आव से कॉंक्रिट नी अंदर ने वाइबरेशन वर्क करवा मा आवसर त्यार पची वाद करी एक्स्टरनल वाइबरेटर क्या यूस थासे प्री कास्ट कॉंक्रिट मा एटले के सपोज के कोई ब्रीज ना कोई पार्ट चे एपला फेक्टरी मा बिनावा मा आवे चे त्यार पची देखाई छे यह external vibrators चे अब आशूं करसे कि जहरे concrete ने फोमवक ने अंदर नाखवा माँ चे एकले यह वाइबरेटर चे चालू करवा माँ चे यह vibrator आखे आखा फोमवक ने वाइबरेट करसे अन्य तेने कारण जे concrete चे यह ओटोमेटिकली जे फोमवक चे एनी अंदर सेट थतो जासे अन्य एनू कोमपेक्शन थतो जासे राइट जेनरल के असेस नियंदर सुम थाई जे कि मोटा अने हेवी फोमवर कोई हेवी प्रीकास्ट कोंक्रीट ब्लोक्स होई तेना कंस्ट्रक्शन माटे आ एक्स्टरनल वाइबरेटरस चे उप्योग मा लेवात आओई छे त्यार पछी वाद करिये टेबल वाइबरेटरस हवे आ एक्स्ट्रक्शन माने इपण एना लेबरेटरी परपस माटे यूस थाई छे तम्हें फिगर मां जो होई रिते एक मेटलनू टेबल चे ए चार स्प्रिंग वडे अटेच करेलू चे एना बाकी ना स्ट्रक्शर साते है अवे एना निच्चान भागे एक वाइबरेटरी हेड लगाडेलो वोई चे अनि एक पावर थी एलेट्रिक पावर्ड मोटर थी सूं करेलो वोई चे चालतु वोई चे अवे जे मोटर ने आपड़े रपीम नी वाद करिये तो जेरे मोटर थी चाहजार रपीम में फर शे तो स्प्रिंग ने कालन जे उपर नू टेबल चे आको वाइबरेट थाशे अनि एने अंदर टेस्टिंग माटे जे ब्लोक रगाड़ेलो चे अथवा तो जे क्यूब बिनावानो चे टेस्टिंग माटेनो कोंक्रीट नो एननो तमारे कॉम्पेक्शन करवानो चे लेबोरेटरी ने अंदर जे क्यूब बना हुआ जरूर छे, यहनु कॉम्पेक्शन करवा माटी क्यूब छे, यह उपर ना जे हेंडल छे नी मदेत्ती अटेच करी देवा मावस है, त्यार पची सुँँ थासे कि यहरे 3000- 6000 रर्पिया में रोटर रोटेत थासे, तो एने यहनु सुँ थाई जासे, कॉम्पेक्शन वर्क थाई जासे, त्यार पची वाद करिया सर्फेस वाइब्रेटर, सर्फेस वाइब्रेटर छे, यह कोंक्रीट नी उपर नी सर्फेस उपर लाग से, यहनी अंदर कोईपन प्रकार नू इंसर्शन करवा माँ आवसे, नाई, स्क्रीड टाइप ना वोई चे, स्क्रीड एटला सुँ, आया फोटा में जो वाई रिते, के जे वर्क करे पकड़ेलू छे, मोटा पट्टा जीवी रच्छना चे न सुँ, के वामा आवे चे, स्क्रीड के वामा आवे चे, तम्हें घडिवक जेर प्लास्टरिंग वर्क थ वाई तो प्लास्टर मा फिनिसिंग करवा माटे जे लांबी पत्य वाई तम्हें एने स्क्रीड कई सको, आने अंदर सुँ, आसे क्या स्क्रीड बोड चे, लाकडा नो अथो तो मेटल नो बिने लवाई, एने उपर वाइबरेटरी हेड लगाडेलू अशे, के ना माटे वधारे जाड़ाई नो जे लेयर अशे, वधारे जाडी थीक लेयर अशे, तो इना कॉम्पेक्शन माटे तम्हें सर्फेस वाईबरेटर यूज करी सक्षो, नई, पड़े ना थी ओचा लेयर नी अशे, एटला के कोंक्रीट नी जे थीकनेस चे 150 समियम ती ओची अशे, त अशे, अशे, जे कोंक्रीट नो ब्लोक छे, खासकरी ना केना माटे यूज करवा मावे, होलो ब्लोक्स बिनावा माटे, केविटी ब्लोक बिनावा माटे, अथो तो सोलिट कोंक्रीट ना ब्लोक बिनावा माटे, ये जे कोंक्रीट नो ब्लोक छे, एने पिला अई जे निकली जासे, जब बाकी नी जब हवा रही चे एटले की एर रहाँ चे एनने निच्चना एटले की ट्यबल जबन चे नियाथी वाइब्रसन मोसन आपवामा आऊशे न साथे-साथे जोल्टिंग, जोल्टिंग एटले के जटको मारवो, ये जोल्टिंग एक्षन गई आने बाकी नी बधी हवा चे निकली जासे, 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 निकल बदतं रोटेट कर वाम आऊऊसे, पेला लोग स्पीड रोटेट थतु आजे इस रिक्वाइड कोंटीटी नूझे कोंटीट छे एनि अंदर नाखी दे वाम आऊऊसे एक वकद रिक्वाइट कॉंटिटी मां कॉंक्रीट छे नि अंदर नखाई जाई त्यार पचे यहना स्पीड वधर्वाम आउसे आवे स्पीड वध से तो जो कॉंक्रीट ना पार्टीकल छे यहनी उपर सेंट्रिफूगल फोर्स लाग से अने जे आव कॉंक्रीट ना फोर्म बनावेलो छे अथ्वा तो जे आको कंपोनेट तैयार करेलो छे यहनी सर्फेस नी साइट दबाता जासे सर्फेस साइट चोटता जासे due to the centrifugal force सामाटे काणके आपने बद्धाना खबर छे के centrifugal force छे जेरे कोई वस्तु कोई केंद्र ना कोई एक पोईट ना रेफरेंस मा रोटरी मोशन करती है लेकि गोड़ गोड़ फरती है तो यहनी उपर centrifugal force लाग से ना centrifugal force छे ए पार्टीकल के वस्तुने केंद्र ती दूर धको मार से आया के सिसमा सुनता से कि यह जे surface चे आके मोल्ड नी जे surface चे एनी तरब कमपेक्शन अथो तो धको लागतो जासे आने त्यार पची सुनता तो जासे कि एक आकी लेयर बनी जासे concrete नी ओके त्यार पची सुनता से कि एक वकत spinning process पूरीथावा मा आउसे त्यार पची जे अग्यानि स्पीड घटाली देवा मा आउसे आने त्यार पची स्मोल कोंटीटी मा बू ओच्छी कोंटीटी मा जे ड्राई कोंक्रिट चेना चाट्वा मा आउसे यह उपर नु वधराणु पानी चे इड्राई कोंक्रिट एबजोब कलला से पनी surface निच्चे नी शर्फ बद्धु आज जे सिमेट तमें छाटो छोई एब्जोब करलाई छे, रैट? हवे बात करिये कि क्योरिंग, तो कि क्योरिंग चे इसुँँँचे कि कॉंक्रिट जामवानी प्रक्रिया छे, कॉंक्रिट कई रीत जाम से? कॉंक्रिट नी अंदर जे पाणी छे, ये पाणी औने सिमेट वच्चे हाइड्रसन नी प्रक्रिया था से, गर्मी नी हाजरी मा, औने हाइड्रसन नी प्रोसेस ने कारणे कॉंक्रिट ना पार्टिकल्स वच्चे बूंडिंग वच्चे, औने कॉंक्रिट छे इई चामतो जा हवे कि हाइड्रस ने कोई पंड स्टेज देर मियान मेजोरिटी जे कोंक्रीट चीज़ों कंसेस्ट करसे सिलिकाट ज्यल एक सिमेट अना पाणी ना मिसरल्ती बनेलो ज्यल जेवी रचना वोटर और अन अन्रियक्टेड सिमेट ग्रेंज अटले कि एवा ग्रेंज कि जे पाण साथे संपर्क मा नथिंग तो कि ज्या सुधी अने रिक्वाइड टेंप्रेचर मरतूरिये त्यार बच रिक्वाइड ओटर मरतूरिये तो केमिकल रियक्षान थिया राक्षे अन्ने आजी जेल जेल ने कारणे अध्रेशन प्रोसेस थासे अन्ने कोंक्रीट वच्चे ना बोन्ड थासे, सिम्पल्टम ने अंदर कईया, तो ज्या सुधी पाणी अन्न तापमान योग्य प्रमण मा हसे, त्या सुधी कोंक्रीट छे, कोंक्रीट ने अंदर जे सिमेट छे, बद्धा पाल्टिकल्स ने एक बिजा वच्चे बोन्डिंग करावतु रहे से ने अन्नो नोर्मल केसिस ने अंदर जे टोटल सिमेट, सपोज के वोटर सिमेट राशियो 0.88 रिष्ट नो हुए, तो यह माती 0.23 जेट लो आईडरेशन माटे जरू पड़े छे, जे रहे 0.15 जेट लो आजे जेहल छे, एने निचा सुधी पोच्वाने बाकी ना बद्धा, कोंक्री अगरिकेट सुधी पोच्वा माटे जे जेल जेने जरू पड़ती वोई छे, पण जनरल केसिस ने अंदर जे ओटर सिमेट रेशियो अचे, इस 0.5 जेटलो राखवामाँ आवे छे, सामाटे 0.5 जेटलो, रिक्वेट तो 0.88 रिष्ट नियाती, तो जे वधारान 0.12 जेट और वधारान पाणी दूर थे, तो एना कार्णा सुँँँग थे, कि जो तम्हें कोंकरी वोटर सिमेट नो रेशियो अचे सरवातमा वधार राखवामाँ आवसे, एतले कि पाणी नो प्रमाण वधारा राखवामाँ आवसे, जेना कार्णा सुँँग थे, कि बासपी पन तियां कालने अमुख पाणी उड़ी जाई, तो पन आइडरेशन प्रोसाइस माटे जरूरी पाणी बैचूरिया. हवे जो क्योरिंग टाइम नी वाद करिये तो 7 दिवस तिमांडी ने 25 दिवस नी वच्चे वेरी थत्तू होई छे, पन कोई पन कैसेस मां कोंक्रिट नी क्योरिंग छे 7 दिवस पेला अटकू जोईए नई, लाइके ओच्छा मां ओच्छा कोंक्रिट ने 7 दिवस सुधी जामवादेवो जोईए, राइट? हवे जो कोंक्रिट ने अलगलग मेथड्स निवाद करिये, तो यहां पेलू आवसे water curing, बिजू चे membrane curing, त्रिजू चे calcium chloride curing, एतले के methane उप्योग करवामा आवसे, और त्रिजू चे application of heat, एतले के heat आपीन, राइट? हवे एमा पेलू चे water curing, बोस simplest, most common method चे, आपले बद्धाय जय जोईचे, water curing थाईचे, most efficient method होईचे, कई रित उप्योग करवामा आवसे, कान तो water चे, डाइरेकली कोंक्रिट उपर नाखवामा आवसे, और का पाची, कोंक्रिट नी जहामेली लेयर चे, ये नी उपर, sand, mati, अथवा तो, sow dust, अथवा तो, बीजी पाम मा वात करिये, तो, कोई पन प्रकान ना, लाकळाना छोल, ये बद्धी वस्तु नाखी, अने ये न भेजवाड़ू राखवामावे, ये वी वस्तु के जह पाणी ने एब्जोर्ब करी सके, ये वी वस्तु नी लेयर चे, कोंक्रिट उपर राखी ने, watering करवामा आवत वोई चा, राइट, हवे, तो के water curing satisfy all the requirement, येटले के, चेटली पन requirement चे क्योरिंग नी, येटले के hydration नी process, त्यार पची elimination of shrinkage and absorption of heat of vibration, येटले के hydration माटे पाणी प्रोवाइड कर से, त्यार पची जे गर्मी ने कारणे concrete ने संकोचन था से, ये अटकाव से, और hydration नी process दरम्यान जे जरूरी heat छे, ये भेजना कारणे जरूरी heat छे, ये वधरानी heat नीकर से, ये पन स ये टेमपरेचर छे, ये एक देवस्तित range नी अंदर राख छे, राट, majority cases मा आज यूस थाती वोई छे, पन जो busy method यूस थाती वोई, तो पन सरवातना एक का बेदिवा सुधी water curing छे ही करवा मा आउत वोई छे, अब water curing छे नी चार अलग-अलग method छे, अब पेलू छे immersion, इमर्जन एकला सुन, सपोज के लेबोरेटरी नी अंदर टेस्टिंग मा टे कॉंक्रीट ना ब्लोक बनाई वाचे, क्यूब बनाई वाचे, तो इजे ना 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 क्यूब छे ना पाणी ना टाका मा साथ दिवस के एठाविस दिवस उधी राखवा मा आउसे, तो इमर्जन आए पानी भर लू राखवा मा आवए, तो इजे नार्मोल आपनी उप्योक करिए छे, ते, त्यार पची आवए छे? स्प्रेइङ, तो कि स्प्रेइङ नी अंदर शूंध अखे, कि जे वर्टीकल वोल छे, कॉंक्रीट्ट ये बनावाली वर्टीकल वोल छे, तो ना समय स समय एन उपरशूं करवा माँ आउसे पाणी नो स्प्रेय करवा माँ आउसे जहरे वेट कवरिंग एतले के जनरली आपड़े को थड़ा उप्योग करता होई जह सिडिया ना छे ते अथवा तो एवू मट्रियल माटी छे रेती छे जह पाणी ने एब्जोब करी राखे एव पूर्ता प्रमाण मा अवेलेबल न थी for example वाद करिये का आपने राजस्तान जोए भरतनों राजस्तान स्टेकल निया पूर्ताप्रमाण मा पाणी मर्तनु न थी तो पांडिनी अचच अच्छ ये तो एवा समय ओटर क्योरिंग नी जग्ये मेंब्स क्योरिंग चे अपला कर देवा मावसे कि चुं कर से कि कोंक्रीट नी उपर ये मट्रियाल्स ना स्प्रेय कर से ये ने कार्णा सुन त से कि कोंक्रीट नी अंदर जै पाणी रहेलु छे यहनों बास्पववां था तू अटकावी देश नहीं, तेट मेंज, किंक्रिक मन्हले कायँ, क然 ओली के सबढ़ी भुर्रता रोस होलाओर वद सक्वापता दुदक्या वधर्स-पणक़री पकन्हा न धी अधाय। पाणी नी जरू पड़से नहीं अलग अलग प्रकानी मेथड चे बलेक कमपाउंड, क्लियर कमपाउंड और वोटरप्रूफ पेपर बलेक कमपाउंड एक लेशूं डामर चे अतो खास करिने डामर ये डामर ने लगाड़ आमा आवशे डामर चे प्योर डामर लगाड़ एक वोटरप्रूफ इंग लाइर बनावी नाक्षे अने ये पाणी नू बास्पिबुवन थवा देशे नै जरू एक क्लियर कमपाउंड नी अंदर चे क्लियर कमपाउंड नी अंदर शूं थाशे क्या ताल पत्री आपले साधिबासामा क्या प्लास्टिक नी ये नू आकी एक लेयर बनावी देवामा आवशे ये नी निच्चे पाणी भरेलू राखवामा आवशे जयने काणा सून थाशे कि जया वद्धर नू पाणी नू बास्पी बवन थत्तू आटके जाशे तो इन दसेंस के एवी जग्या के जया पाणी पुर्ता प्रमणमा न थी जया उच्छा पाणी थी तमारे क्योरिंग करुवो थे तेवा के सिस्मा membrane curing छे इवापरवामा आउसे तेयार पची वाद करिये calcium chloride curing calcium chloride curing नो खासियत सुँँचे calcium chloride अटले के मिठु कई रीत उप्योग करवामा आउसे कांतो cement अथवा तो concrete बनावती वक्ते direct concrete मा अज़ा add mixture add करवामा आउसे अथवा तो concrete सरवातनू initial जमाई जामी धे एटले के initial curing थाई जाए तेयार पची एनी उपर spray करदेवामा आउसे अथवा तो layer बनावीदेवामा आउसे सामाटे कांके मिठानु अग गुण धर्म अचे कि भेज ने सोस हीला से केल्सियम क्लोरेड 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 केल्सियम क्लोर ग्राम जेटलू मिठु एक स्क्वेर मिठर नी अंदर पाथरी देवाम आवसे। हो यह सुन कर से कि एमा थोड़ु गणु पाणी एडवांस में नाखी दिदु आशे, त्यार पची मिठु नाखी देवाम आवसे। यह मिठु जे हवानी अंदर रहेलो भेज एब्जोप कर तूरे अशे, और कोंक्रिट ने आप तूरे अशे। धेट मेंस के तमारे पच्छी वधार पाणी एड़ करवानी जरूर परती न थी। पन हाँ, एक खास वस्तों यहाद राखवानी के रेंद रम्यान, एटले के वर्शाद रम्यान, आ मिठु एपलाई करवू जो यह न जरूरी पड़ी जातू अशे, त्यार पची वात करिया, एपलिकाशन ओफ हीट, हवेख अपलिकाशन ओफ हीट सूंचे, यह डवलोपमेंट अप दे स्टेंट अप दे कोंक्रिट इस अ फंक्षन, नोट ओनली टाइम बट अल्सो दे तेंपरेचर, एक लेके, खाली टाइ जो हाई टेंपरेचर हसे, तो जे हाईडरेशन नी प्रोसेस ची जड़पी बन से, अन्ने साथे साथे जे स्ट्रेंट चे यह अपन तमने जड़प्ती मेलवी सक्षो, अन्ने धियान राखवानू, कि खाली हीट आप पी जरूरी नती, साथे साथे भेज आपो पन जरूरी बनी जातो होई छे, तेमिस के अलग-लग मेठ़ड दी कोंकरीटमा हीट आपवामा आऊँशे, अनने तेने काणे नूँ क्योरिंग वर्क करवामा आऊँशे, हीट कई रीत आपवामा आऊँशे, स्टीम क्योरिंग, एतले के हाई टेंपरेचन नी वराड एड़ करवामा काँ पछी इंफ्रारेट रेडियास है एतले के जो बल्ब फिलामेंट कही है आपड़े जुना सोना गोड़ा आउता के जे एवा गोड़ा के जेने बाजुमा राख्या तो हीट जन्डेट थाती हुई तो येवा बल्बनो उप्योग करीने अथवा तो इलेक्रिक क्योरिंग आपड़े कॉंक्रिट नाक प्रोडक्शन नी छेलाब्या स्टेप धेट मिसके कॉंक्रिट नुँ कॉंक्रिट नुँ कॉंपेक्शन आने नुँ क्योरिंग येनी अलग-अलग मेथडों येनी उपर चर्चा कही री सो थेंक्यू स्टूड़न्स